Hello everyone, सभी दोस्तों का स्वागत है आपके YouTube channel exam job hub में। तो दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं SSC GD के मेडिकल के बारे में। तो जैसे आप सभी कैंडिडेट को पता ही होगा कि SSC ने 30 जून को जहां पे मेडिकल के लिए कट ऑफ लिस्ट जारी कर दी गई थी और जहां पे कट ऑफ लिस्ट में जिस भी कैंडिडेट का जहां पे नाम है वो मेडिकल के लिए एलिजिबल है। तो आपने कट ऑफ देख ली होगी और लिस्ट में नाम चेक कर ही लिया होगा। तो अभी बात करते हैं कि आपका जो मेडिकल है कब से शुरू होने वाला है। मेरे को लगता है कि आपका जो मेडिकल है 15 जुलाई से आपका मेडिकल शुरू हो सकता है। जो जैसे कि आपको लगता है कि जो 10-15 दिन पहले आपका जो रिजल्ट है शो हो चुका है। अभी थोड़े दिनों में जो आपके एडमिट कार्ड है वो भी जारी कर दिए जाएंगे और 15 तारीख 100% लगता है कि आपके जो मेडिकल है शुरू होने वाले हैं। तो आपने थंबनेल देख ही लिया होगा कि इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम मेडिकल के फुल ऑन प्रोसेस के बारे में कि फुल प्रोसेस कैसे कंडक्ट करवाया जाता है, उसमें क्या क्या चीज़ें आपसे करवाई जाती हैं, क्या आपके डॉक्यूमेंटेशन में क्या चेक होता है और सब कुछ आप इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसे थंबनेल आपने चेक कर लिया होगा कि SSC GD medical कैसे पास करें। तो सबसे पहले मैं आपको जहां पे अपने ही बेस के ऊपर बताना चाहता हूं कि जो मैंने 4 बार जो मेडिकल कंडक्ट मेरे हुए हैं। सबसे पहले मेरा जो मेडिकल था इंडियन आर्मी में मैंने दिया था। सेकंड टाइम पे मैंने जहां पे नेवी SSR का जो मेडिकल दिया था और सेकंड पिछले दो SSC GD के जो मेडिकल है मैंने दिए हुए हैं। तभी उन्हीं के बेसिस के आधार पर मैं आपको जहाँ पे बताने वाला हूँ कि मेडिकल का फुल प्रोसेस कैसे होता है। तो सबसे मेन बात है कि मेरे को SSC GD के जो पिछले मेडिकल है उनके बारे में पता है, तभी मैं आपको जहाँ पे बताने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले आपका जी जब मेडिकल होता है तो मेडिकल वाले दिन एंट्री में क्या क्या चेक होता है। तो सबसे पहले आपकी एंट्री होगी, एंट्री में आपका होगा आपका एडमिट कार्ड चेक और साथ में आपके जहाँ पे एक ओरिजिनल ID card जैसे कि आधार कार्ड, पैन कार्ड आपके पास ज़रूर होना चाहिए। आपके पास एक एडमिट कार्ड और आधार कार्ड होना चाहिए। तो आपने एंट्री कर ली। तो सभी सेंटर का अलग अलग प्रोसेस हो सकता है, किसी सेंटर का कोई अलग सिस्टम हो सकता है क्योंकि सभी सेंटर का जो स्टाफ है वो अलग होता है। तो इसलिए आप अपने सेंटर के हिसाब से देख लीजिएगा। अगर किसी ने पहले भी मेडिकल दिया होगा तो जहाँ पे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं कि क्या इसमें डिफरेंस है मेरे मेडिकल में या आपके जो मेडिकल में। तो वीडियो थोड़ी सी लंबी होने वाली है, प्लीज़ एंड तक जरूर देखिएगा इस वीडियो को, पूरी नॉलेजेबल जहाँ पे आज की ये वीडियो होने वाली है। तो एंट्री कर ली है आपने जहाँ पे अपना आधार कार्ड और एडमिट कार्ड दिखा के, उसके बाद जहाँ पे आपके एक साइड पे आपके जो बैग है वो रखा लिए जाएंगे। आपके जो बैग है अंदर आप नहीं लेकर जा सकते, इसलिए बैग को एक तरफ साइड पे गेट के पास ही जहाँ पे उन्होंने रखवा लिए होते हैं। आपको एक टोकन दिया जाता है, वो टोकन आप संभाल के रख सकते हैं। तो सिर्फ आप अंदर क्या लेकर जा सकते हैं, अपनी जो डॉक्यूमेंट फाइल है वो ही आप साथ में लेकर जा सकते हैं, क्योंकि आपका जो सिर्फ मेडिकल होने वाला है, जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाली है, यही दो चीज़ें आपके साथ होने वाली हैं। सबसे पहले आप आपने फाइल ले ली तो पहला प्रोसेस क्या होगा, तो शुरू आपका प्रोसेस है। सबसे पहले आपका प्रोसेस होगा जी जो बायोमेट्रिक अटेंडेंस का, आपकी बायोमेट्रिक अटेंडेंस हुई, जैसे कि आपने एग्जामिनेशन दिया होगा, रिटन एग्जामिनेशन, और आपने फिजिकल दिया होगा, उसमें आपकी बायोमेट्रिक अटेंडेंस हुई है। इसमें भी मेडिकल में भी आपकी बायोमेट्रिक अटेंडेंस होगी। तो जो प्रोसेस मैं आपको बता रहा हूँ वो आप जहाँ पे देख सकते हैं कि कैसे कैसे प्रोसेस आपका जो चलता है। तो आपकी बायोमेट्रिक अटेंडेंस पूरी होने के बाद जहाँ पे आपकी जो मेडिकल का प्रोसेस है वो जहाँ पे शुरू हो जाता है। मेडिकल के प्रोसेस के लिए जैसे कि एक दिन में 100 बंदों को बुलाया है, मान लीजिए, उसमें आपको जहाँ पे 50 एक ग्रुप में डाल दिए, 50 दूसरे ग्रुप में डालिए, या तीसरा ग्रुप भी इन्होंने बना दिया, जो थोड़े थोड़े बच्चे 30-30 करके 35-35 करके जो बच्चों का एक ग्रुप बना लिया होता है। सबसे पहले इनमें क्या होता है कि एक ग्रुप का जो मेडिकल है, जैसे कि आपका आँख का, जो कान का, मुंह का, जो आपके थ्रोट का जितना भी जो मेडिकल है वो एक प्रोसेस जो 2-3 डॉक्टर होते हैं वो जहाँ पे अलग अलग जहाँ पे प्रोसेस को देखते हैं। तो इसमें जहाँ पे एक प्रोसेस होता है आपका, जहाँ पे आपका यूरिन टेस्ट, आपका ब्लड टेस्ट और आपका एक्सरे। जे जहाँ पे प्रोसेस कंप्लीट कराने के लिए जो SSC ने जो भी जब आपका मेडिकल होता है, इन्होंने प्राइवेट जो जहाँ पे जो लैब को जहाँ पे हायर किया होता है, उसमें बीच में जाकर आपका जहाँ पे यूरिन टेस्ट, तो जहाँ फिर आपका ब्लड टेस्ट और जहाँ पे एक्सरे जहाँ पे आपका कंडक्ट करवाया जाता है। तो इसको कंडक्ट करवाने के लिए आपके जहाँ पे कई बार अंदर ही जहाँ पे लैब होती है, कई बार आपको किसी प्राइवेट लैब में आपको लेकर जाना होता है। वो आपको बसेस में जो डाल के आपको जहाँ पे एक्सरे, आपका ब्लड टेस्ट, यूरिन टेस्ट लेकर जा सकते हैं। जैसे कि एक ग्रुप का जहाँ पे जो मेडिकल उधर ही होने लगा है, जैसे कि आपका आँख का, कान का, तो दूसरे का जहाँ पे इन्होंने ब्लड टेस्ट करवाने के लिए, जहाँ पे यूरिन टेस्ट करवाने के लिए किसी प्राइवेट लैब में लेकर जाना होता है। तो तीसरे का जो अलग डॉक्टर है वो तीसरा प्रोसेस चलाता है। ऐसे करने के बाद जैसे कि एक डॉक्टर का जो आँख का, कान का जो प्रोसेस है पूरा हो चुका है, उसी ग्रुप को वहाँ अब जहाँ पे एक्सरे करवाने के लिए, ब्लड टेस्ट करवाने के लिए लेकर जाना होता है। तो दूसरे जो प्रोसेस है उनका जहाँ पे जो आँख का, कान का प्रोसेस शुरू हो जाता है। तो आप जहाँ पे I think मेरी बात समझ गए होंगे कि कैसे एक ग्रुप या बी ग्रुप को या सी ग्रुप को जो जहाँ पे बांटा होता है। तो पिछली बार जहाँ पे मेडिकल में जो 2 दिन लगे थे, पहले दिन आपका जो आपका पहला प्रोसेस हो चुका था, यानी कि जो पेट के ऊपर का पूरा प्रोसेस आपका कंप्लीट हो चुका था। बाकी का प्रोसेस सेकंड डे जहाँ पे कंप्लीट हुआ था। तो इसमें कई बार 2 दिन भी लगते हैं। आप अपना जो इसमें जो देख सकते हैं कि आप अपनी जो रूटीन के हिसाब से कोई खाना या फिर आपने ड्राई फ्रूट वो आप साथ में लेकर जा सकते हैं। तो जहाँ पे रात को आपको जहाँ पे बाहर निकाल देते हैं, आप जहाँ मर्जी रहिए, और उसके बाद सेकंड डे आपका जो प्रोसेस है वो जहाँ पे कंप्लीट करवाया जाता है। तो कई बार एक दिन में भी हो जाता है, कई बार 2 दिन में जहाँ पे जो मेडिकल कंडक्ट होता है। तो इसमें जहाँ पे आपकी जो आँखें हैं वो आपकी चेक की जाती हैं। डॉक्टर जो सभी डॉक्टर होते हैं वो अपने अलग अलग प्रोसेस को जहाँ पे चलाते हैं।
तो इसमें आपके आँख का, कान का, जो थ्रोट का, आपकी जहाँ पे दांत जो आपकी चेक की जाती है, तो ये अच्छे तरीके से आप जहाँ पे दांतों में जो पॉइंट होते हैं, जैसे कि आपके दांत ज़्यादा सड़े नहीं होने चाहिए, कैविटी अगर आपके दांतों में है तो उनको साफ़ कर लीजिए। अपने कान हमेशा जो साफ़ करके ही जाइएगा, क्योंकि जो कान में वैक्स होने के कारण आपको जहाँ पे री मेडिकल में डाल दिया जाता है। वैसे घबराने वाली कोई बात नहीं है, इसका री मेडिकल हमेशा ही जो पास कर दिया जाता है, बट आपने री मेडिकल क्यों अपने आप को डलवाना है, इसलिए सबसे पहले आप अपनी वैक्स को साफ़ करके ही मेडिकल में जाइएगा। तो इसके बाद जहाँ पे आपका जो चेस्ट एक्सरे, जो ब्लड टेस्ट है वो उन्होंने चेक कर ही लिया होता है, उसके लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगता। उसके बाद बाकी के आपके जो प्राइवेट पार्ट है उनको चेक किया जाता है। आपकी जो टांगें हैं, जो आपके पैर हैं, जो पैर की उंगलियां हैं, इनको चेक किया जाता है। नोकनी वगैरह आपकी चेक की जाती है। ये सब कुछ आपके उठक बैठक आपके से करवाए जाते हैं कि आप ऐसे जो एक पैर में आप खड़ा हो सकते हैं, जहाँ कितनी देर खड़ा हो सकते हैं, ऐसे आपके जो टेस्ट है वो लिए जाते हैं। इनमें बहुत सारे प्रोसेस होते हैं दोस्तों। तो अगर आपने कोई भी प्रोसेस जहाँ पे जो किसी भी प्रोसेस से आपको लगता है कि मेरे को जहाँ पे उसके लिए दिक्कत है, तो अभी से आप जहाँ पे उसको ठीक करने के लिए प्रिपेयर हो जाइए। तो किस जो भी आपको री मेडिकल पढ़ते हैं, पहले होता था कि आपको काफ़ी टाइम मिलता था री मेडिकल में, अभी जहाँ पे 2-3 दिन का ही समय मिलता है री मेडिकल के लिए, ज़्यादा दिन का समय नहीं मिलता है। तो इसलिए जो आज मैंने एक वीडियो पहले भी डाली थी जो कलर ब्लाइंडनेस टेस्ट के लिए, वो अगर आपने नहीं देखी है तो उसको भी देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी। तो इस तरह आप इस पूरे प्रोसेस को देख सकते हैं। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या फिर बाकी का जो प्रोसेस है वो आपको मैंने शेयर किया है। तो I hope दोस्तों आज की ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। कोई भी पार्ट मैंने मिस किया हो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको जल्दी ही इसका रिप्लाई कर दूंगा। तो दोस्तों मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।